Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर नाइन का जो आपका बी पोर्शन बचा हुआ था उसकी बात करेंगे, ठीक है। जो कि आपका क्या है, सल्फागुएनिडीन क्या है, सल्फागुऐनिडिन, ठीक है, जो कि आपका एक प्रकार का ड्रग है। क्या है, ड्रग है। इससे पहले हमने पढ़ा था, इससे पहले क्या पढ़ा था, सल्फोनामाइड पढ़ा था, ठीक है, सल्फोनामाइड। इसके बाद क्या है आपका दूसरा उसी का बी पार्ट है बचा हुआ, जो कि कह रहा है सल्फागुएनिडीन क्या है, ठीक है। सल्फागुएनिडीन पे आपको टिप्पणी लिखनी है, तो सब इसका बताना है कि इसका फॉर्मेशन किस तरह से होता है, किस तरह से संश्लेषित किया जाता है और इसके उपयोग क्या है, ठीक है। तो इसको हम सब एक एक तरह से पढ़ेंगे, ठीक है। पढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है, और अपने साथियों को शेयर कर दीजिए, ठीक है। सल्फागुएनिडीन की अगर हम बात करें तो कह रहा है ये जो सल्फागुएनिडीन होता है, ठीक है, एक प्रकार का क्या है, ये औषधि है। क्या है, औषधि। सल्फागुएनिडीन एक महत्वपूर्ण सल्फा औषधि है। कैसी औषधि है, सल्फा औषधि है, ठीक है, इसको ध्यान रखना है। सल्फागुएनिडीन एक महत्वपूर्ण सल्फा औषधि है, ठीक है, इसमें सल्फर पाया जाता है जो एक संश्लेषित पदार्थ है, यानी कि निर्मित पदार्थ है। कैसा है, संश्लेषित पदार्थ है तथा परजीवियों और बैक्टीरिया के प्रति प्रभावशाली होता है। तो किसके प्रति ये, परजीवी और आपका बैक्टीरिया, ठीक है, इसको हम एंटीबैक्टीरियल भी कह सकते हैं। इसका रासायनिक नाम क्या होता है, पी, यानी कि पैरा। क्या होता है, पैरा पोजीशन पे आपका क्या लगा होगा, amino, para amino benzene, para amino benzene sulfonyl guanidine है। क्या है, para amino benzene sulfonyl guanidine है, सल्फोनिल गुएनिडीन है इसका नाम, ठीक। तो रासायनिक नाम आपको याद रखना है, ठीक है, किसका, सल्फागुएनिडीन का। सल्फागुएनिडीन का रासायनिक नाम क्या आता है, पैरा एमिनो, ठीक है, पैरा एमिनो बेंजीन, और अब साथ में क्या होगा, sulfonyl guanidine, para amino benzene sulfonyl guanidine. इसका संरचनात्मक सूत्र कुछ इस तरह से आपको दे रखा है, ये आपको ध्यान रखना है, इसका संरचनात्मक सूत्र किस तरह से होता है या इसका स्ट्रक्चर क्या है। सल्फागुएनिडीन, ठीक है, जो कि आपका ये बेंजीन है, आपका क्या है, बेंजीन, और ये कौन सी पोजीशन है आपकी, पैरा, ठीक है, पी, जिसपे क्या लगा हुआ आपका N H two, N H two, ठीक है, जिसे कहते हैं अमीन ग्रुप। क्या कहते हैं, अमीन ग्रुप कहते हैं, जो कि आपका पैरा पोजीशन पे लगा हुआ है। साथ ही क्या लगा हुआ है, ये यहाँ ना लगकर कहाँ होगा, ये एस से जुड़े होंगे, ठीक है, ऑक्सीजन एस से जुड़े होंगे, ठीक है। इसको क्या कहते हैं, ये बेंजीन है, पैरा पैरा अमीनो बेंजीन। उसके बाद क्या है, सल्फोनिल, ठीक है, क्या लगा हुआ है आपका, इतना सल्फोनिल ग्रुप लगा हुआ है। और ये जो बाकी आपका लगा हुआ है ये क्या है, गोएनिडीन, क्या है, गोएनिडीन। तो नाम क्या हो जाएगा, सल्फा गोएनिडीन। क्या हो जाएगा, सल्फा गोएनिडीन का ये पूरा फार्मूला है, ठीक है, इसका केमिकल फार्मूला है, ठीक है, रासायनिक सूत्र है। कह रहा है इसे एनिलीन से निम्न अनुसार संश्लेषित किया जाता है। किससे, एनिलीन से।
ठीक है। तो इसका जो एनिलीन से संश्लेषित कर-, करने की विधि है ये थोड़ी लंबी है, इससे छोटी कुछ मेथड्स हैं जिनको हम यहाँ पर बता दे रहे हैं, ठीक है। तो इसे निम्न प्रकार से हम इसका संश्लेषण कर सकते हैं, ठीक है। निम्न प्रकार से इसका संश्लेषण किया जा सकता है। वो कौन-कौन से मेथड हैं, निम्न अनुसार इसका संश्लेषण किया जाता है। इसे निम्न अनुसार संश्लेषित किया जाता है, ठीक है। फर्स्ट मेथड की अगर हम बात करें तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इसमें क्या-क्या मिलाना है, सल्फोनिल एमाइड और ग्वानिडीन का संघनन कर देना है। क्या करना है, सल्फोनिल एमाइड, एमाइड और ग्वानिडीन, ठीक है, के संघनन से क्या करना है, इनका संघनन करना है, ठीक है। तो इस तरह से, तो सल्फोनिल एमाइड आपका कौन सा ग्रुप होता है, ये यहाँ तक आपका क्या होता है, सल्फोनिल एमाइड होता है, ठीक है। C six H five S O two और उसी से साथ में क्या लगा होता है आपका N H two, C six H five S O two और एन एच टू उससे आपका लगा रहता है, ठीक है। उसको, उसको हम कहते हैं सल्फोनिल अमाइड, ठीक है। तो ये सल्फोनिल अमाइड, तो आपका क्या हो जाएगा, एन एच टू से बेंजीन रिंग लगा है आपका, इससे आपका लगा हुआ है S double bond O double bond O single bond आपका एन एच टू प्लस क्या है आपका गोएनिडीन, जो आपका आधा बचा हुआ पार्ट था अभी देखा था, वो क्या होता है आपका गोएनिडीन, ठीक है। कार्बन से आपका क्या लगा हुआ था, दो एन एच टू और एक, तो ये क्या हो जाएगा आपका N H two single bond carbon और एक डबल बॉन्ड से क्या लगा हुआ है इसके एन एच और एक सिंगल बॉन्ड से क्या लगा हुआ है इसका एन एच टू, ठीक है। यानी कि इस वाले कार्बन से ये जो आपका बचा हुआ भाग था, ठीक है, इसी को क्या था कहा था गोएनिडीन, क्या कहा था गोएनिडीन कहा था, ठीक है। तो इन दोनों का संघनन कर दो, ठीक है, किसका, सल्फोनिल एमाइड का और गुआनिडीन का। अगर आप संघनन कर दोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, बेंजीन सल्फोनिक अम्ल, ठीक है। और यहाँ से निकल के आ जाएगा आपका साथ में, अब देखो कुछ इस तरह से इसके नीचे लिखेंगे हम, ठीक है।
तो ये आपका बन जाएगा यहाँ एन एच टू और ये आपका कुछ बेंजीन ज्यों का त्यों रहेगा, इससे लगा हुआ एस डबल बॉन्ड और डबल बॉन्ड ओ। अब यहाँ क्या रह जाएगा आपका, एन एच रह जाएगा, क्या रह जाएगा आपका, एन एच रह जाएगा, ठीक है। यहाँ से आपका एन एच थ्री बाहर निकल जाएगा, क्या निकल जाएगा, एन एच थ्री आपका बाहर निकल जाएगा, ठीक है। ये आपका दो हाइड्रोजन यहाँ से ले लो और एक हाइड्रोजन इस नाइट्रोजन के साथ में ले लो यहाँ से, ठीक है। तो ये आपका माइनस क्या होगा, एन एच थ्री की फॉर्म में ये आपका यहाँ से बाहर निकल जाएगा और सिंगल बॉन्ड एन एच और सिंगल बॉन्ड ये आपका जो है वो इससे आपका आके लग जाएगा, ठीक है। एक हाइड्रोजन यहाँ रह जाएगा, तो कार्बन से क्या बचा अब आपका, एन एच टू बच गया और इसी से क्या लगा हुआ है आपका, एन और एच लगा हुआ है, ठीक है। क्या लगा हुआ है, एन एच और एन एच टू लगा हुआ है, ठीक है। तो ये जो आपका बनेगा इतना वाला, ये, ये क्या बन जाएगा आपका, सल्फा गुएनिडीन, सल्फा गुएनिडीन, ठीक है, जो कि आप आसानी से इसको बना सकते हो, ठीक है। दोनों का कंडेंसेशन कर देना किसका, ये आपका क्या है, बेंजीन सल्फोनामाइड, क्या है, बेंजी सल्फोनिक अमाइड है, ठीक है। और दूसरा आपका क्या है, गोएनिडीन, ये इतना भाग आपका क्या था उसमें लगा हुआ गोएनिडीन, तो इसकी सब आप रिएक्शन कर दोगे तो क्या बन जाएगा आपका, सल्फोना गोएनिडीन बन जाएगा, ठीक है। सल्फा गोएनिडीन का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। पहले अगर आप इसको इस तरह से भी बना सकते हो, ट्रीट कर सकते हो। सेकंड मेथड अगर हम देखें तो इसको उतार लेना, ठीक है, मिटा रहा हूँ। सेकंड मेथड इसको और किस तरह से हम बना सकते हैं, ठीक है। तो सेकंड मेथड की अगर हम बात करें तो इसमें भी आपका सल्फोनिक एमाइड और साइनोग्वानिन ले लोगे। आपका, आपको क्या लेना है, सल्फोनिल एमाइड और साइनोगुआनिडीन का संघनन, ठीक है। तो क्या होगा आपके पास, सल्फोनिल अमाइड और क्या होगा आपका, साइनोग्वानिन, ठीक है। क्या होगा, साइनोग्वानिडीन होगा, ठीक है। तो सल्फोनिल अमाइड की अगर हम बात करें तो सल्फोनिल अमाइड आपका वही रहेगा जो अभी आपका था, ठीक है। क्या था, एन एच टू, इसके साथ में क्या लगा हुआ था, एक आपका बेंजीन रिंग लगा हुआ था और इससे क्या था वो H double bond O S double bond O single bond N H two, ठीक है। ये आपका हो गया sulphonyl amide, sulphonyl amide plus साथ में क्या है इसका, अब आपका क्या है, साइनोग्वानिडीन, क्या है आपका, साइनोग्वानिडीन। साइनोग्वानिडीन की अगर हम बात करें तो इसमें क्या हो जाएगा आपका, जो आपका एन एच लगा हुआ था, ठीक है, ये आपका हो जाएगा N H two single bond carbon, इससे क्या लगा हुआ था आपका एन एच, और एक क्या लगा हुआ था आपका एन एच टू, यही तो था। अब देखो यहाँ पर जो दोनों जगह आपके N H two N H two लगे हुए हैं, इसमें से एक जगह पे क्या होगा एन एच सी एन, यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका सी एन आ जाएगा, ठीक है। तो इसको यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा सी एन आ जाएगा। अच्छा देखो ओ फो सभी खत्म हो गया, सब खत्म। क्या था एक आपका सल्फोनिल अमाइड प्लस दूसरा क्या था आपका साइनो गुआनिडीन, साइनोगुआनिडीन। तो सल्फोनिल अमाइड के अमाइड की अगर हम बात करें तो आपका क्या है वही रहेगा जो एन एच टू, और इससे क्या था आपका एक बेंजीन रिंग है, ठीक है, इस तरह से, और S double bond O double bond oxygen, और ये क्या है आपका एन एच टू प्लस अब क्या है आपका साइनोगुआनिडीन, साइनोगुआनिडीन यानी कि गुआनिडीन क्या होता है आपका कार्बन, इससे एक जगह आपका एन एच टू लगा होता है, दूसरी जगह भी आपका एन एच टू लगा होता है, और डबल बॉन्ड क्या लगा होता है इस पर एन एच लगा होता है, ठीक है। अब ये जो एन एच टू लगा हुआ है यहाँ पर एक हाइड्रोजन के एक हाइड्रोजन हटने से यहाँ पे क्या आ जाएगा सी एन आ जाएगा, क्या आ जाएगा सी एन, और अब क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर सी एन सी एन और N H, single bond carbon double bond N H, यहाँ पर है आपका एन एच और सिंगल बॉन्ड एन एच टू, ठीक। अब इसको जब ये आपस में ट्रीट करेंगे, इनका संघनन होगा, तो यहाँ पर आपका क्या बनेगा, तो यहाँ से आपका ये एन एच टू और सी एन बाहर आ जाएगा, क्या आ जाएगा एन एच टू और सी एन बाहर आ जाएगा, ठीक है। साथ ही क्या बन जाएगा आपका एन एच टू और सी एन ये बाहर निकल जाएगा, यहाँ क्या रह जाएगा एन एच रह जाएगा बीच में, ठीक है। तो ये लिख लो N H two single bond benzene ring यहाँ पर बना दो इस तरह से, S double bond O double bond O single bond, यहाँ पर क्या बचेगा आपका एन एच बचेगा, और कार्बन से ऊपर क्या लगा हुआ है एन एच लगा हुआ है, और इधर क्या लगा हुआ है आपका एन एच टू लगा हुआ है, ठीक है, क्या लगा हुआ है एन एच टू। तो ये जो आपका बनेगा वो क्या बनेगा सल्फा गुआनिडीन, क्या बनेगा सल्फा गुआनिडीन। तो ये लिख लो यहाँ पर सल्फा गुआनिडीन प्लस आपका क्या बच गया यहाँ पर N H two C N, क्या बच गया एन एच टू और आपका सी एन बन गया, ठीक है, साथ में। तो ये तो बन गया आपका सल्फा गुआनिडीन का फॉर्मेशन। ये दो तरह से आप बना सकते हो, ठीक है, दोनों तरह से आपको सल्फा गुआनिडीन का फॉर्मेशन कर देना है, ठीक है, उसको नोट कर लेना, उसके बाद आगे बढ़ना। उपयोग की अगर हम बात करें सल्फा गुआनिडीन का उपयोग, तो यहाँ पर सल्फागुऐनिडीन का एक उपयोग दे रखा, कह रहा है इस औषधि का उपयोग आंतों के संक्रमण, ठीक है, आंतों में जो आपका इन्फेक्शन हो जाता है, संक्रमण हो जाता है, उससे होने वाले पेचिस, ठीक है, उससे क्या हो जाता है, पेचिस हो जाता है, उसके उपचार में किया जाता है, ठीक है। आंतों में होने वाले संक्रमण जिससे आपको पेचिस हो जाता है उसमें आपका इसका यूज किया जाता है और इसका उपयोग आपका पशु चिकित्सा में भी किया जाता है, ठीक है, पशु चिकित्सा में भी इसका यूज किया जाता है, ठीक। तो ये इसका इस्तेमाल यूज है, याद रखना है, ठीक है। अब हम अगले वीडियो में बात करेंगे सल्फोनल की, ठीक है, इसकी सल्फोनल की, इसको किस तरह से बनाएंगे, यूज क्या है इसके, ठीक है, और इसके गुण क्या है, ठीक। बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching, share the video.